पंची गाने लगे, खिड़किया भी खुल गई पढ़ने पढ़ाने की अपबार पुरानी हो गई फिर भी कैसा कोहरा है, घन घोर अधेरा है कहीं कुछ तो छूट गया, सिलसिला क्यों तूट गया कुछ तो आगे बढ़ गए, कुछ क्यों पीछे रहे गए है गर कहीं जवाब तो, चल कर उसे हम ढूंड ले पिछली बार की परिक्रमा में, मैंने मध्य प्रदेश में साक्षर्ता कारिक्रम के विभिन पहलूं का जायजा लिया मैंने देखा कि किस जोशो खरोश से यहां साक्षर्ता आंदोलन की शिरुवात हुई पढ़ने पढ़ाने का काम भी हुआ, लेकिन फिर भी काफी लोग पीछे छूप गए मैंने यहां साक्षर्ता कारिक्रम का एक अलग स्वरूप भी देखा कि किस तरह यहां साक्षर्ता कारिक्रम में बाल श्रमिकों को भी शामिल किया गया है जिससे निरक्षरों की संक्या बढ़ने से पहले ही रोग दी जाए इस तरह यहाँ प्रोड शिक्षा और प्रात्मिक शिक्षा को मिला कर सर्व शिक्षा अभियान की पहल गदमी शुरू हो गई है यहाँ नब साक्षरों को रोजगार उनमुख्य प्रशिक्षण देने के लिए व्यापक सर्वे का काम भी हो रहा है लेकिन इसमें छूटे हुए लोगों को जोड़ने की जिन्ता तो यहाँ भी है असतो मा सद गमाया तमसो मा जोदर गमाया अंधेरे से प्रकाश की और बढ़ने की प्रेणा दीता गोमती के तटका सवीरा क्या ऐसा ही सवीरा हम सबके जीवन में भी आएगा देश में साक्षर्ता आंदोलन की जो जोटी जलाई गई है क्या वो हर एक तक पहुँच पाएगी अपने ऐसे ही सवालों के साथ इस बार मैं उत्तर प्रदेश की राश्थानी लखनव में हूँ शायद यहां मुझे मेरे प्रश्णों के उत्तर मिल जाएं लखनव के साक्षर्ता निकेतन के बारे में तो पहले भी सुना था साक्षर्ता और प्रोड शिक्षा को समर्पित इस संस्था की स्थापना आजादी के कुछी साल बाद 1953 में डॉक्टर वेल्थी होनसिंगर फिशर ने की थी इस संस्था को साक्षर्ता और प्रोड शिक्षा के क्षेत्र में कारियों के लिए कितने ही राष्ट्रिये और अंतराष्ट्रिये पुरस्कार मिल चुके है अब ये संस्था उत्तर प्रदेश में साक्षर्ता कारिक्रम के लिए राज्य संसाधन केंद्र का काम कर रही है प्रावर्ण सिक्षा कारिकरम भारत सरकार ने शुरू हुआ तो सबसे पहली जिम्मेदारी इस साक्षता निकेतन को दी और ये साक्षता निकेतन उसके बहुत पहले 1953 से प्रावर्ण सिक्षा के उनी सब कामों को कर रहा था कारिकरताओं का प्रसिक्षण है या उनके अनकोल पुस्तकों का निर्मान करना है या शोध कारिकरना है तो देश में इस प्रकार की जिम्मेदारी को निर्वाह करने वाली एकर कोई संस्था या विभाग नजर आई भारत सरकार को तो उन्होंने का कि उत्तर प्रदेश में सा पढ़ने से ज्यादा कठिन काम पढ़ाना है अगर पढ़ाने वाले में समझदारी नहीं होगी तो ये काम और भी मुश्किल है विशेशकर प्रॉड शिक्षा का काम तो वैसे ही चटल है एक उम्र के बाद वो भी जब घर परिवार की जिब्मेदारी संभालना मुख्य काम होता है तब पढ़ने के लिए समय निकालना ऐसे प्रॉड लोगों को पढ़ने के लिए प्रेरित करना और पढ़ाना निश्चित रूप से ऐसे कारेकरताओं के लिए गेहन प्रिशिक्षन होना ही चाहिए मुझे तो खुद भी इसके बारे में जानने की उच्छुकता हो रही है हम अख़्वार पढ़ते हैं पुन्टर पर बहते हैं हम एक ट्रेंड लेरा है गाह में जाके जो येवा वर्ग हैं उनको संगठित करेंगे और जिस प्रकार की भी समझचाय हैं उनको दूर करने की कोशिस करेंगे जायो सिछा से संबन्दी तो, जायो पेजल से संबन्दी तो, सड़क से संबन्दी तो, जो भीकार है वो सभन लोब करेंगे हैं. इस प्रसक्ष्टर में 14 जनपत से लोग आयों हैं, ये जो लोग हैं, ये युवा हैं, नहरी युवा केंदर के जो कारे छेत्र है, गौन, ब्लॉक लेवल, वहां के ये युवा हैं, पंदरा से पैंतिस एज ग्रूप के हैं, कुल मिला के 30 युवा इस प्रसक्ष्टर में क्या इसके अलावा भी कुछ और हो रहा है तो क्या सक्षर्टा निकेतन में कठ पुतली के माध्यम से भी कुछ हो रहा है ये तो मेलों का खेल तमाशा है वैसे खेल तमाशे से भी तो शिक्षा हो सकती है और अगर शिक्षा का तरीका मनुरंजक हो तो उसका असर भी ज्यादाई होगा ध्यान भी केंद्रत होगा अरे मैं खुद ही कैसे देखे जा रही हूँ मुझे इसके बारे में जानका द céu रही लेनी चाहिए आ कम नाटक दिखा करके अपने नाचक को दिखाकें उन्हें मनुरंजन देते हैं जिसमें माश्यों वह मनुरंजन लेती हैं फिर उसके बाद वो भर वाले बता रहते बाप प्रे बाप इतने बच्चे हुए कैसे पढ़ाएं लिखाएं हमें जेवर नहीं पहनना चाहिए डांकू आये और उसकी नाग फाड़ के ले गए काम तोड़ दिया, मुँ तोड़ दिया इससे अच्छा तो भाया जेवर नहीं पहननी चाहिए अपने बच्चों की शिक्षा में हमें लगाना चाहिए इसलिए हमारी कड़ पुतली साक्षरता के द्वारा-द्वारा दूसरों को इतना मनोरंजन्दे के नाटक दिखाती है कि लोग अपने आप हाश ही लेते हैं अच्छा तो इसका मतलब यहां साक्षरता कर्मियों को कड़ पुतली का प्रशिक्षण भी दिया जाता है इनके अलग-अलग चरित्र बनाए जाते है क्या ऐसा हो सकता है कि हमारे यहां के साक्षरता कर्मिय भी ऐसा ही कुछ सीखे इसको बना करके हम जो हमारी सिक्षिक संथा हैं उनमें हम भेजते भी हैं और उसके द्वारा यह लोग गाउं में जा करके काम करते हैं क्यूंकि उनको सहूलियत मिलती है इसके चलाने के लिए और एक कटपुद्ली बना के हम सप्लाई भी देते हैं यहां से जो हम कटपुद्ली देते हैं उससे वो लोग काम करते हैं फिर उनको लगता है कि अभी हमें सीखने की आवज सेखता है तो दस दिन आ करके हमारे पास रहते हैं इसको बनाने सिल्ले करके, रंगना, बनाना, कपड़े सिलना, फिर इसकी प्रकार-प्रकार की आवाजे बोलना हम उनको बताते हैं अच्छा, तो यहां इस तरह का हुनर सिखाने का भी प्रावधान है आरी और जर्दोजी का काम तो वैसे भी लखनव की पुराने परमपरा से जुड़ा है लखनव के चिकन कड़ाई वाले कपड़े भी तो काफी प्रसिद्ध हैं प्रोड शिक्षा के कारिक्रम में इस तरह के प्रशिक्षणों का काफी महत्व होता है एक तो परमपरागत तोर पर चला आ रहा विशिष्ट हुनर सुरक्षित रहता है दूसरे उसे विकास का अफसर मिलता है इससे आये का सरिया भी तो बनता ही है साक्षरता कारिक्रम के साथ साथ अगर इस तरह के प्रशिक्षण कारे भी चलाए जाएं तो लोगों को भी पढ़ाई लिखाई सार्थक लगेगी हाथों में कुछ कुशलता होगी तो आत्मविश्वास भी बढ़ेगा क्या साक्षरता निकेतन में इन प्रशिक्षणों को साक्षरता कारिक्रम से जोड़ा क्या है यह प्रशिक्षन जो हैं सबसे पहले तो हमारे शहरी छेतर में थे लेकिन पिछले दो तीन वर्शों से हम लोग ग्रामीर छेतर में भी कार कर रहे हैं और ग्रामीर छेतर में हम लोग सिक्षा से रिलेटेट कार करते हैं जिसमें उन्हों को तक्नीकी सिक्षा के साथ साथ साक्षर्ता भी सिखाई जाती है जैसे सतस्षिक्षा कारिक्रम या कार्यात्मक साक्षर्ता जिसे हम functional literacy कहते हैं क्योंकि हमारी जो भी सिक्षा है वो हम रोजगार से संबंदित देते हैं जिससे की लड़कियां जो हैं कार सीखने के पश्चात अपना कुछ न कुछ रोजगार कर सके और आर्थिक समस्या का निदान कर सके लेकिन ये भी तो है कि नव साक्षरों को सिर्फ हुनर सिखा देना ही काफी नहीं है उन्हें इसे रोजगार के रूप में चलाने के लिए पूंजी भी तो चाहिए पूरा करने के पश्चात हम उनको इंटर्पेनियोर्शिप की ट्रेनिंग भी देते हैं और स्वेम साहता समूव भी वनवाते हैं और बैंकों के माध्यम से उनको हम लोनिंग भी करवाते हैं और जिला उद्योग के माध्यम से भी उनको लोनिंग करवाते हैं जिससे कि वो अपने आर्थिक समस्याग हेतु जो है वो कुछ नकुछ साधन प्राप्त कर सकें उनको इस प्रकार के हम कारिकरम देते हैं जैसे चि मिट्टी से तरहा तरहा की चीज़ें बनाई जा रही हैं। मिट्टी से काम करने वाले तो मेरे गाओं में भी है। लेकिन यहां तो किस्म किस्म की एक से एक चीज़ें बनाई जा रही है। यह भी एक तरहा का प्रशिक्षण ही तो है। और क्या ये नवसाक्षर हैं नवसाक्षरों के लिए अगर इस तरह का प्रशिक्षण हमारे यहां भी होता तो मुझे इनसे अधिक जानकारी लेनी चाहिए यह तो अभी बनारा से जो आए हैं, पंदरा लोग हैं तो दो महले की ट्रेनिग इनकी तो यह पॉटरी और टाइल्स पॉटरी में बर्तन का है, तो यह बनाना और टाइल्स मूरल तो वो सिखाते हैं आप ए तो वैसे तो जो पॉटर रस होते हैं आज पास के िए में तो क कर रहे हैं बहुत दिन से कर रहे हैं लेकिन वही करते आ रहा है परमपरा कर धंग से अपने तो उसमें कुछ नया पन नहीं आपन पा रहा है अभी तक हम लोग ने गंबला सिखा अड़ा बनाना सिखा और घड़ा फ्लावर पॉट तीन साइस के डिफेरेंट टाइप के गंड अच्छा तो यह सभी साक्षर्दा कारिक्रम के कारिकरता है यह तो सच मुझी बहुत अच्छी बात है कि यह कारिकरता यहां से वापस जाकर नवसाक्षरों को यह विद्या सिखाएंगे वैसे अगर पारंपरिक रूप से इस काम में लगे लोगों को अगर उसमें कुछ नया करने का मौका मिल जाए तो उनका रोज़गार भी बढ़ सकता है हम लोग ने जो एक चीज देखा कि अगर हम इसी काम को नए धंग से चूकि समय समाज जो है वो हम नए अपन खोज रहा है साधारण जो है हम एक चुक्के में चाय देने के बजाए अगर बढ़िया उसी को मार्डनाइस कर दें और नए धंग से बनाएं तो जदे अच्छा लगेगा तो इन सब बातों को मद्दे नजर जो है ये सिखा जा रहा है चूकि यहां सिखाने का तरीका नए धंग का है इससे हमारे सी मतलब कंटीन्यू एजुकेशन में एक वोकेशनल स्किल पोग्रेम है जिसके अंतरगत ये ट्रेनिंग हम नव साक्षरों को जाके सिखाएंगे इन से जैसे कुमार हुए कुमार तो चाक पर ही काम करते रहते हैं लेकिन उन्हें कुछ नया तरीका सिखाना है वो तो एक ही चीज बनाते हैं कुल्हड बनाना जानते हैं कटोरी जानते हैं ये बना सकते हैं लेकिन उसके अलावा हम चाक के बिना भी क्या-क्या बना सकते है वो उनी सिखाना चाहते हैं इससे वो अपनी आमधनी तो करी सकते हैं साथ में जो भी वो पुराने तरीके से काम करते थे उसे कुछ नया रूप भी दे सकते हैं और नया रूप दे करके इसके मार्केट में डिमार्ड बहुत अधीक है तो हम ये सीख करके वहाँ पर लोगों को तिखाना चाहते हैं वारण असी के इन साक्षर्ता कारेकर्ताओं के विचार तो काफी मुझे है मेरी तो यही प्रार्थना है कि इनकी सोच पूरी हो इन्होंने साक्षर्ता कारेकर्ताओं को सचमुछी एक नई दिशा देने की सोची है मुझे इन से और भी काफी कुछ जानने को मिल सकता है मैं दो साथ से जिला साच्षर्ता समीती से जुड़ा हूँ और इससे मैंने काफी लोगों को पढ़ाने का काम भी किया है और मैं यहां से सीख कर जाओंगा तो छोटे-चोटे लगू उद्ध्योग गरीब महिलाओं और गरीब नोग में विस्तित करूँगा और उनकी आमदनी बढ़ाने का जरिया बनाओंगा मेरा यह उद्ध्य से हम लोग जो प्रसिक्षण दे रहे हैं यह तो अपनी जेगा पर है और इसी को मलब इसी का प्रचार करने के लिए अगर इसका प्रसिक्षण दिया जाता है इतना कुछ हो रहा है तो उपलब्धी भी अच्छी होगी इसके माध्यम से और भी साधना है जिससे हुई लेकिन खास और से जो हुआ कि जब से आजादी मिली देश को तब से दस वर्षों में जब जब जनगरना हुई तो इसका आउसा 6-7% ब्रद्धी से ले करके और जदस जदा अगरब हुई है तो 9 तक ब्रद्धी हुई लेकिन इस बार में 1991 में जो जनगरना हुई 52% साक्षता थी और अब बढ़कर के जब साक्षता पर जोड़ दिया गया खास दोर से महिनाओं की शिक्षा के लिए तो करीब सरसक परसंट यानि 15% की ब्रद्धी हुई जो एतिहाजिक ब्रद्धी प्रयास तो काफी हुए हैं यहां लेकिन देश के पैमाने पर अभी भी पीछे हैं 31 में अस्थान पर साक्षर्ता दर 1991 तक तो बहुत ही कम थी 2001 में 57 प्रद्धिशत हो गई प्रयास से प्रगति हुई है परुशों में साक्षर्ता कुछ बढ़ी हुई लगती है सौ में सत्तर साक्षर हो चुके हैं लेकिन महिलाओं की साक्षर्ता तो बहुत ही कम लगती है लगभग 43 प्रदिशत उत्तर प्रदेश में साक्षर्ता और प्रोशिक्षा का काम इतने पहले से चल रहा है अनुभवी लोग इससे जुड़े रहे फिर भी ये राज्जी इतना पीछे क्यों रह गया विशेश रूप से महिलाओं में इतनी कम साक्षर्ता तो सोचने का विशय है इसका हल ठुणना पड़ेगा वारण असी में मेरे प्रश्णों का उत्तर मिल सकता है वैसे भी वारण असी प्राचीन काल से ही विद्वानों की नगरी रही है यहां से विचारों का प्रवाह समूचे भारतवर्ष में होता रहा लेकिन आज की परिस्थितिया क्या हैं ये तो बस्तियों में जाकर ही पता चलेगा अच्छा तो वारण असी में भी कठपुतली के माध्यम से शिक्षा के प्रचार प्रसार का काम चल रहा है ये कठपुतली के पात्र? हाँ याद आया साक्षर्था निकेतन में भी तो ऐसा ही था? समझ में आया राज्य संसाधिन केंद्र लखनव से प्रशिक्षन प्राप्त कर इस तरहा कठपुतली का कारिक्रम लोगों की बीच में ले जाया जाता है लोगों की प्रतिक्रिया देखकर तो लगता है यहाँ ये माध्यम काफी लोकप्रिय है इसके माध्यम से तो पढ़ाई के अलावा दूसरी काम की और लापतायक बातें भी मनुरंचक तरीके से बताई जा सकती है कुछ चीजें हमें समय पर मिटीरियल नहीं मिल पाया था जिससे हम थोड़ा लेट हुए थे बीच बीच में हमें gap आया था लेकिन ये उस gap को हम लोगों ने fill up किया लोगों को जोड़े रखा और लोग फुछते थे कि कब कब तक जूड़े रहें हम लोग कब तक जूड़े रहें क्योंकि बीच में अगर हमारे पैस कुछ किताबे नहीं आएंगी तो थर्ड प्राइमर हम उनको नहीं दे पाये थे तो उसको बीस बीच में यह कल्चिरल प्रोग्राम से उनको जोड़े रखा उनके बीच में उनकी चमताजे से उनकी लोग गीत वगए रहे थे उससे जोड़ा, नाचक से जोड़ लिया, फिर धीरे धीरे ऐसा लगा कि उनको और आगे ले जाना चाहिए, तो पपिट से जोड़ा उनको, कुछ लोग को ट्रेनिंग के लिए लखन हो गए, और फिर उन्होंने इस प्रोग्राम या लिखाने का काम बंद पड़ा है, कार्यक्रम के बीच में अंतराल आ जाए, तो कार्य करताओं को ही नहीं, पढ़ाई सीकने वालों को भी प्रिरित करने में दोबारा मेहनत लगती है, नकी खाट की इस कली में तो पढ़ाई लिखाई सिखाने का काम अभी भी जारी है, पढ़ाने का तरीका भी कितना अच्छा है एक एक चीज किस तरह उदाहरण देकर पढ़ा रहे हैं एक बार दिमाग में बैठ जाए तो बात हमेशा याद रहेगी मुझे इनसे पता करना चाहिए कि यह क्या वो महिलाए तो नहीं जो पीछे छूट गई थी हम वो अर्तों को पढ़ा रहे हैं जो कि कभी घर से निकली ही नहीं पढ़ने के लिए घर में काम धंदे में वो उसी में रहती हैं जैसे और वो अर्तों को पढ़ाना हम चाहते हैं ता कि वो पढ़ कर अपने अपने बच्चों को भी ग्यान दें यह नहीं कि उनको काम में डाल जब वो जब माताएं पढ़ेंगी तभी तो बच्चों को ग्यान होगा इसलिए हम उनको पढ़ा रहे हैं बनारस में जो संपूर साख्षर्ता अभियान का प्रोग्राम था ये पहले बनारस और चंदौली के साथ बनाया गया था किन्तौ चंदौली दिस्टिक नया बन जाने की कारण ये एक फीज में इसको संचालित करने के लिए तयार कराया गया लग्ली इन दे मीन टाइम क्या हुआ कि गौर्मेंट आफ इंडिया से जो हमारी इंस्टाल्मेंट्स थी ग्रांट्स की वो किन्ही कारण वस हमको नहीं मिल सकी जिससे हमारा प्रोग्राइम जो एक फीज में आठ विकास खंड और नगर निगम के 90 वार्ड और राम नगर पालिका में जो संचालित होना था वो कुल साथ विकाजखंड राम नगर नगर पालिका के 25 वार्ड और नगर के कुल 31 वार्डों में हमने इस कारिकरम को संचालित कराया कुछ भी हो वारा नसी में पढ़ने पढ़ाने का वातावरण तो दिखता है बच्चों में शिक्षा के प्रती जो लगन दिख रही है उससे अंदाजा लगा सकती हूँ कि यहां शिक्षा के प्रती चाह जगाने का काम तो हुआ ही है शायद उस अनुपात में उपलप्त ही नहीं मिल पाई हमने यहां NGO invites किया और नहीश्वार सेवाभाव से हमने NGO को invites किया और उनसे कहा कि जो भी स्वेम सेवी संगठन सरवेक्षन का काम बिना किसी पैसे की करेगा उसे साक्षरता कारियों में विभिन कारिक्रम के तहत हम जोड़ेंगे इसका मतलब ये हुआ कि वारण असी में साक्षर्ता कारिक्रम के साथ स्वैम सेवी संगठनों को भी जोड़ा जा रहा है लगता है इस अभियान को लगातार चलाते रहने के लिए ये जरूरी है लेकिन क्या ऐसा हमारे यहाँ भी हो सकता है अच्छा अच्छा तो यहां इस तरह से छूट गए लोगों को साक्षर बनाने का प्रयास हो रहा है मुसल्मान महिलाओं को संभवता घर से बाहर निकलने में पाबंदी होगी इसी लिए इस कमरे में उन्हें पढ़ाया जा रहा है लेकिन इन छोटी छोटी कोशिशों से कितना हो पाएगा शायद एक एक को पढ़ाय की बात पर अमल किया जा रहा है हम भी पढ़ना चाहते थें लेकिन किसी गारे नहीं पढ़ पाएगा महरे हम में अबू नहीं पढ़ाये लेकिन अब मौका है तो पढ़ रहे हैं और हम पढ़ना भी चाहते थे पहले भी पढ़ना चाहते थे और अब भी पढ़ना चाहते हैं कि चाहते हैं कि हम पढ़ें ऑवमें भी जानकारी हो लोग जाना चाहते हैं फिर हमारे काम निव्हित ना हमारे घर था करने इसलिए निभर सके इसलिए हम चाहते हैं कि अविए बहुत ज्यादा पढ़ें पहलेत यह मुस्लिम और इंका मतलब काम है और यह जो हैं had arms GERK में बंकी बंदे रहाती है इनके मआबाप भी नहीं पढ़ा है क्योंकि मुसलिम में अंब दोखुत ही खम्ही ऐसे पर्दा ऐसी चीज है कि यह तो बाहर निकली नहीं पाथी. माबाब भी नहीं पढ़ाएं और सस्राल Cr स मिल जाता है कि यह परनी पाथी। अनुपचारिक सिक्षा नान फार्मल եौकेशन भी पार टाइम फार्मल अर्जूकेशन है। जिसमें वो समय जो learners चाहते हैं आने के लिए वो learners की सुविधा से नहीं हता है वो जो वहां की बिवस्था होती है जो सिक्षक होता है वो तैकर देता कि इस समय से इस समय तक आना है और इसी कुस्तक को पढ़ना इसे इतर नहीं पढ़ना है इसलिए वहां drop outs जाते हैं और जहां पर learners की आवशकताओं को देख करके बना जहां का प्रसिक्षित learners के लिए oriented हो करके करता है वहां drop outs है लेकिन बहुत कवा है उत्तर प्रदेश में प्रयास को देख कर तो लगता है कि हमारे गाउं में भी फिर से पहल हो सकती है लेकिन हाँ ढूनना पड़ेगा कि हामी कहा रह गई शिक्षा की धारा पहते रहे सदा चारों दिशाओं में फेले प्रकाश यही काम ना है यही है प्रार्थना देश में हो जाएं सभी सक्षे सब्सक्राइब सक्राइब सकते है